दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है Prajapati news में। क्यों earphone कान के लिए हानिकारक है? दोस्तों अगर आप भी earphone बहुत ज्यादा उपयोग करते हैं या रात में earphone लगाकर गाने सुनते हैं तो इस वीडियो को जरूर देखना, क्योंकि अभी 2 दिन पहले एक लड़की की मौत हो गई। दोस्तों कानों में earphone लगाकर घूमने की आदत आजकल बहुत ही ज्यादा आम हो गई है और जब से ये वायरलेस earphone चले हैं तब से तो लोग इन्हें अपने कानों से निकालते ही नहीं है। अगर आप भी उन्हीं में से एक है तो जनाब जरा संभल लो, क्योंकि आपकी आदत आपको बहरा बना सकती है। और सिर्फ इतना ही नहीं, लगातार कानों में earphone लगाकर सुनने से कैंसर जैसी बड़ी बीमारी भी आपको अपना शिकार बना सकती है। जी हाँ, हम बिल्कुल मजाक नहीं कर रहे। छोटे से दिखने वाले earphone आपके लिए बहुत ही ज्यादा नुकसानदायक है, जिनके बारे में आज मैं यानी आपका दोस्त विशाल प्रजापति आपको बताने वाला हूँ। और हम ये चीज शर्त लगाकर कह रहे हैं कि अगर आपने पूरी वीडियो देख ली ना ध्यान से, तो आप कभी भी earphone का इस्तेमाल ही नहीं करोगे। लेकिन हाँ, वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है। वीडियो के नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लें और साइड में बेल आइकॉन भी दिख रहा होगा, उस पर भी क्लिक कर लें ताकि आपको वीडियो मिले सबसे पहले। दोस्तों सबसे पहली चीज तो ये है कि अगर आप हेडफोन या earphone का इस्तेमाल करते हैं तो 90 डेसिबल से ज्यादा म्यूजिक बिल्कुल ना सुने, क्योंकि अगर आप ऐसा करेंगे तो बहुत ही जल्दी बहरे हो जाएंगे। क्योंकि अगर आपने गलती से भी 100 डेसिमल का म्यूजिक हेडफोन पर 15 मिनट से ज्यादा देर तक सुन लिया तो ये बात पक्की है कि 15 मिनट बाद आपका दिमाग पूरी तरह से खराब हो जाएगा, आपका सर भारी होने लगेगा, यहाँ तक कि आपको काफी देर तक कुछ भी सुनाई नहीं देगा। और अगर आपने यही चीज लगातार करनी शुरू कर दी तो कुछ ही दिनों में आपको बिल्कुल कम सुनाई देने लगेगा। और ये सारी बातें हम अपने मन से नहीं कह रहे, बल्कि हाल ही में किए गए एक सर्वे में पता चला है, जो लोग दिन में या रात में म्यूजिक लगाकर हाई वॉल्यूम में सुनते हैं उनके कान सुन्न हो जाते हैं। और अगर कान एक बार सुन्न हो गए तो कुछ समय बाद आपको आवाज सुनने में प्रॉब्लम होगी और धीरे धीरे फिर से नॉर्मल सुनाई देता है। लेकिन अगर आप लगातार ऐसा करते रहेंगे तो आपको नॉर्मल सुनाई देना भी बंद हो जाएगा। और लगातार हेडफोन लगाकर म्यूजिक या फिर कोई चीज सुनने की आदत आपको हमेशा हमेशा के लिए बहरा बना देगी। और दोस्तों क्या आपके पास कोई ऐसा प्राइवेट हेडफोन या earphone है जिसे आप दूसरों के साथ शेयर भी करते हैं? तो सावधान हो जाइए, क्योंकि उससे आपको कानों का इन्फेक्शन हो सकता है। अगर एक ही डिवाइस को ज्यादा लोग इस्तेमाल करते हैं तो बैक्टीरिया के फैलने की गुंजाइश कई गुना ज्यादा बढ़ जाती है। वैसे अगर आप दिन भर अपने कानों में earphone लगाकर रखते हैं तभी बैक्टीरिया और इन्फेक्शन आपको अपने चंगुल में ले लेंगे, लेकिन दूसरों के साथ शेयर किए हुए earphone को इस्तेमाल करने से नुकसान काफी ज्यादा हो जाएगा, क्योंकि किसी दूसरे के कान के बैक्टीरिया आपके कानों तक बहुत जल्दी पहुंच सकते हैं। और अगर आपको लाउड म्यूजिक सुनने की आदत है तो अपनी इस आदत को जल्दी बदल लो। लाउड म्यूजिक सुनने से आपको तनाव हो सकता है और तनाव से हार्मोनल डिसबैलेंस होता है, आपको बिल्कुल भी अच्छा महसूस नहीं होता। और ज़्यादा स्ट्रेस लेने से ब्लड प्रेशर और ब्लड रेट बढ़ने लगता है। यानी केवल कानों में हेडफोन लगाने से आपका ब्लड प्रेशर और दिल से जुड़ी बीमारियां आपको अपने चपेट में ले सकती है। हालांकि इन सारी चीजों के बावजूद हेडफोन या earphone लगाने वाली कंपनियां रेस में लगी है और वे दावा करते हैं कि हमारी कंपनी सबसे बढ़िया हेडफोन बनाकर तैयार करती है। और इसी चक्कर में ऐसे डिवाइस बनाए गए जिनके जरिए कान के अंदर हवा भी नहीं जा सकती। और इस तरह की डिवाइस जब हम कुछ सालों तक इस्तेमाल करते हैं तो उसके बाद हम अपने कानों से इतनी सफाई से नहीं सुन पाएंगे जितनी सफाई से आज सुनते हैं। इसलिए जब कभी भी अपने लिए हेडफोन चुने तो बिल्कुल बेस्ट क्वालिटी का ही चुने, जिससे आपको कम से कम नुकसान हो। आपने अक्सर ये चीज़ देखी होगी, जो लोग लगातार हेडफोन वगैरह का इस्तेमाल करते हैं वो कानों में दर्द की शिकायत करते हैं और कई बार तो एक अजीब सी आवाज़ सुनने की भी शिकायत करते हैं, जैसे कि कोई चीज़ उनके दिमाग में भिन भिना रही हो, जिसकी वजह से कई बार उन्हें तेज दर्द का भी सामना करना पड़ता है, जिसे अक्सर लोग नज़रअंदाज कर देते हैं और ये लोगों की सबसे बड़ी भूल है। दोस्तों, earphone वगैरह को इस्तेमाल करते समय इलेक्ट्रिक मैग्नेटिक वेव्स निकलती है जो सीधा ब्रेन से रिलेटेड प्रॉब्लम को पैदा करती है। और सर्वे के अनुसार जो लोग हर रोज हेडफोन का इस्तेमाल करते हैं उन लोगों में ब्रेन से जुड़ी बीमारियां सबसे ज्यादा देखने को मिलती हैं, क्योंकि कान के पर्दे सीधे ही दिमाग से जुड़े होते हैं। इसलिए इस तरह के डिवाइस से कान के अंदर होने वाला छोटा सा इन्फेक्शन भी बड़े बड़े रोगों को न्योता दे देता है। दोस्तों, अगर आप किसी कमरे के अंदर बैठे हैं तो खिड़की खोलकर बाहर रोड पर नजर डालिए। आप पाएंगे आज के इस समय में ज्यादातर लोग सड़क पर चलते समय, बाइक चलाते समय, कार चलाते समय या फिर कह लीजिए हर एक जगह पर हेडफोन का इस्तेमाल करते हैं और इसी वजह से काफी ज्यादा रोड एक्सीडेंट का भी सामना करना पड़ता है, क्योंकि कई बार इस तरह के डिवाइस का इस्तेमाल करने वाले लोगों को बचाने के लिए दूसरों की भी जान खतरे में पड़ जाती है, जो कि लोग कानों में हेडफोन लगाकर अपनी मस्ती में ही मगन होते हैं और रोड पर ध्यान नहीं देते, जिसकी वजह से एक्सीडेंट हो जाते हैं। इसलिए अगर आप रोड पर चल रहे हैं तो गलती से भी अपने कानों में हेडफोन मत लगाइए। अब जो बात हम आपसे कहने जा रहे हैं वो सुनने में थोड़ी अजीब लगेगी, लेकिन सच है। अगर आप हाई वॉल्यूम में म्यूजिक सुनते हैं तो बाहरी दुनिया से आपका कनेक्शन टूट जाता है, जिसमें कई बार देखा गया है ठीक से न सुनने के कारण कई बार जरूरी काम भी गलत हो जाते हैं, जिस वजह से आपको बाद में पछताना पड़ता है। इसलिए अपने आप को हेडफोन डिवाइस की कैद से निकालें और जो कोई भी काम आप कर रहे हैं उस पर पूरा फोकस करें। जो लोग लगातार लाउड म्यूजिक सुनते हैं उन लोगों के शरीर में शरीर की हर एक कोशिकाओं को इफेक्ट पड़ता है, जिससे हमारे शरीर के हर एक दर्द का कारण कहीं ना कहीं यह डिवाइस ही हो सकती है। यानी कि आपको केवल लगता है कि हेडफोन का इस्तेमाल आप कानों से करते हैं, लेकिन यह आपके पूरे शरीर को बहुत बुरे तरीके से असर डालता है। बाकी आप कितनी देर हेडफोन का इस्तेमाल करते हैं कमेंट में बताइए, और इसी तरह की वीडियोस को देखते रहने के लिए हमारे चैनल prajapati news को शेयर, लाइक और सब्सक्राइब तो कर ही देना। और हाँ, हम फिर मिलेंगे नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
दोस्तों, आपकी स्क्रीन पे दो और वीडियोस दिख रही हैं, जिसे देखने के लिए आप इस स्क्रीन पर क्लिक करें। दोनों देखिएगा, बहुत अच्छी वीडियो बनी है।